हेलो फ्रेंड स्वागा थे आप सभी का हमारे यूटूब चैनल बिनर से जूगेशन पॉइंट पर आज हम चर्चा करेंगे हिस्ट्री विसाय से संबंदित कुछ प्रेश्णों पर जो की मुख्य परिक्षा में प्रतम प्रेश्ण पत्र के अंतरगत बहुत ही महत्पूर्ट होता है तो इसमें कम से कम 90 अंक का पोर्षन जो होता है वह हिस्ट्री के अंतरगत कवर किया जाता है तो दोस्तों अभी तक यदि आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही साथ आप हमें इंस्ट्राग्राम और फेस्बुक पर फॉलू कर सकते ह इसके अलावा आप हमें टेली गράम पर जॉइन कर सकते हैं टेली ग्राम पर आपको अन्य महत्पूर कंटेंट प्राप्त होते हैं जो कि मुख परिक्षा और प्रारंबिप परिक्षा दोनों से ही सम्बनत होते हैं इसके पस्षा दोस्तों हमारे बहुपयोगी नोट्स भी प्लब्ध हैं जो कि 2020 की मुख परिक्ष और 2019 की मुख परिक्ष दोनों के लिए अतियंतलाप कारी हैं तो दोस्तों सीगरती सीगराप उन्हें परचेस कर लीजिए और हमारे नोट्स की माध्यम से अपनी सफलता में चार्चान लगा लीजिए अब हम चर्चा करते हैं हमारे प ततत दस अनुचसूचियां सामल थी तो जो भारतशासन अठीनियम था वह है अंतिम संबेधानिक प्रस्ता हो था जिसमें चुदा भाग थे 321 धाराएं थी ततत दस अनुचसूचियां इसमें सामल की गई थी इसमें संघात्मक सर्कार की स्थापना का परियास किया गया थ अखल भारतिये संगी की बात की गई थी, बर्मा को भारत सासन से प्रतक कर दिया गया था और समस्त्र बिसेओं का बटेवारा तीन सूचियों में किया गया था संग सूची, राज सूची और संबर्ती सूची इसके अंतरगत केंदर में दोयत सासन को लागू किया गया था और राज्ज में दुई सतनात्मक विवस्था को प्रारंब किया गया था संगी नियाले की स्थापना का भी प्रावधान किया गया था साथी साथ केंदरिय बैंकी के स्थापना भी की गई थी इसमें अफसिष्ट सक्यों पर अंतिम निर्णय जो गवर्नर जनरल का होता था अफसिष्ट सक्यों पर अंतिम निर्णय का अधिकार गवर्नर जनरल को प्राप्त था इसके अलावा है जवारलाल नहरू ने इस एक्ट को एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है ऐसा कहा था इसके अलावा जिन्ना ने कहा था इस एक्ट को पूर्णता सड़ा हुआ मूल रूप से बुरी बुरा कहे कर पूर्णता अस्विक्रत कर दिया गया था इस एक्ट में अखिल भारतिय संग की स्थापना की जाएगी जिसमें देशी रियासतों का समलित होना बैकल्पिक था रियासते समलित नहीं हुई अता संग अस्तित में नहीं आया और प्रांतों को सौसासन का अधिकार दिया गया तो इस प्रकार से है हमारा भारसासन अधिनियम है एक बार हम पुना चर्चा कर लेते हैं ताकि आपको यहीं केहीं याद हो जाए तो हमारा जो भारसासन अधिनियम 1935 है वह अंतिम संबेधानेक प्रस्ता था जिसमें 14 भाग और 321 धाराय तता 10 अनुसूचियां थी इसमें संबेधानेक सरकार की स्थापना का प्रयास किया गया था संघात्मक सरकार की स्थापना की गई थी प्रांतों को स्वायतता प्रदान की गई थी अखिल भारतिये संगे की बात की गई थी बर्मा को भारत से प्रथक कर दिया गया था समस्त विसियों का बटवारा तीसर अनुसूची में किया गया था राज में दुई सदनात्मक विवस्था प्रारंब की गई थी संग राज और संबर्ती सूची के अंतरगत समस्त बिसियों का वटवारा किया गया था इसके पशात केंदर में दुई सासन को लागू किया गया था संगी नियाले की स्थापना का प्राउधन किया गया था केंद्रिया बैंकी की स्थापना की गई थी जवाहलाल नहरू ने इस Act को एक कार्प कहा है जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है इस प्रकार से बारशासन अधिनियम की निंदा की गई थी इसके पश़त जिन्ना ने इसे पूर्णता सड़ा हुआ, मूल रूप से बुरा कहा, तथा पूर्णता अस्वीकृत कर दिया था इसके पश़त इस एक्ट में अखिल भारतिय संग की स्थापना की जाएगी, ऐसा प्राउधन किया गया था जिसमें देशी रियासतों का समलित होना बैकल्पिक था, रियासते समलित नहीं हुई, अता संग अस्तित में नहीं आया और प्राउधनों को स्वसासन का अधिकार दिया गया था तो इस प्रकार से यह भारत सासना धीनिया में दोस्तो प्रारंबिक परिक्षा के लिए हमारी बहुत महुत पूर्ट टेस्सीरेच चलाई जा रही है जिसमें मात्र एक हजार रुपे में आपको सो एफल्टी सुपलब्द कराई जाते हैं जिसके माध्यम से आप 10,000 प्रेशन कवर कर सकते हैं दोस्तो 10,000 प्रेशन कवर करने का मतलब होता है कि आप सफल्टा के एकड़म निकट पहुँचते जा रहे हैं क्यूंकि प्रारंबग परिक्षा में सफल्टा का मूल मंत्र यही होता है आप जितने अधिक से अधिक बस्तुने इस्ट प्रेशन सॉल्व करेंगे तो आप सफलता के उतने ही निकट पहुंचते जाएंगे इसलिए सीग्रा ती सीग्रा हमारी जो प्राड़मिक परिक्षे की टेस सीरेज है उसको जोईन करें और मुख्य परिक्षा में अपनी सफलता को सुनश्यत करने के लिए आप हमारे नोट्स पर्चेस कर सकते हैं अभी हमारे पास हिंदी, एथिक, सोसल, जोगरफी, MP, पॉलिटी, आदी की नोट्स एबेलेवेल हैं उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दी गई है, आप डिस्क्रिप्सन बॉक्स में इंस्ट्रा मोजो की लिंक पर जाकर हमारे नोट्स चेक आउट कर सकते हैं साथी साथ हमारे notes purchase कर सकते हैं बहुत ही किफायती सुल्क में आपको हमारे notes उपलब्द कराई जा रहे हैं तो सीगरती सीगर आप हमारे notes purchase करें इसके पश्यात है दाणडी मार्च तुद्धा स्टेटमेन इस सफेद नदी के स्वागत के लिए एहमदाबाद वा सागरमती नदी के बीच की सड़क दोनों और उस दिन एक लाग से अधिक लोग जमा हुए थे ऐसा दांडी मार्च के लिए कहा गया है कि इस सफेद नदी के स्वागत के लिए एहमदवाद वा सावरमती नदी के बीच की सड़कों के दोनों और उस दिन एक लाग से अधिक लोग जमा हुए थे इसके पशात है गांदी जी के अनुसार हवा और पानी के बाद अगर कोई चीज आम आदमी की सबसे बड़ी जरूरत कही जा सकती है तो वह है नमक तो गांदी जी ने इस प्रकार कहा था कि हवा और पानी के पशात अगर मानों की आम आदमी के कोई सबसे बड़ी जरूरत है तो वह नमक है तो इस प्रकार से दाणी मार्च को संपनी किया गया था इसके पशात अंतरराष्ट्य एवेंट था टाइम मैग जी ने इसका प्रकाशन किया था 1930 में गांदी जी ने 1930 में गांदी जी को टाइम परसन आप दा इयर का किताब भी दाणी मार्च के कारण ही दिया गया था इसके पशात है अप्रेल अप्रेल से लेकर यह 12 अप्रेल तक यह यात्रा हुई थी इसमें नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा गया था सावरमती आशरम से धांडी मार्च शुरू किया गया था एक पत्रे लिखा गया था कि नमक पर टैक्स जो बिटिस सरकार बापिस ले 21 किलो मीटर चल कर उसली गाउं रुके जो गांदी जी थे वह 21 किलो मीटर की यात्रा कर उसली गाउं रुके थे इसमें उनके साथ 97 अन् इसके बाद इन्होंने पत्रे लिखा था बिटिस गवर्मेंट को कि वह नमक पर जो टैक्स लगा है उसको बापिस ले इसके पशा सावरमती आशरम से धांडी मार्च तक के लिए इन्होंने यात्रा की थी नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा था और इसके लिए भी पैदल इसके प्रमुक बिसेशता क्या है तो इस आंदूलन के दौरान बिटिस सरकार ने कोई अडंगा नहीं डाला और जो दांडी मार्च हुआ था इसमें महिलाओं की बिसेश भूमी का रही सरकार पर इसका कोई बड़ा असल नहीं हुआ किन्तु लोगों की मन में बिटिस सरका को भगाने की एक्षा को जरूर बल मिला था तो इस प्रकार से यह दांडी मार्च है जिसमें सरकार बिटिस सरकार पर कोई बड़ा असल नहीं हुआ किन्तु लोगों के मन में बिटिस सरकार को भगाने की एक्षा को बल मिला था इसकी प्रमुक बिसेशता यह है कि इसमें ब का था कि हवा और पानी के बाद अगर कोई चीज आम आदमी की सबसे बड़ी जरूरत कही जा सकती है तो वह नमक है और जो दांडी मार्ज था इसको अंतर राष्ट्य एवेंट की संग्या दी जाती है क्योंकि इसकी जो प्रकाशन था वो बैमेलर नामक पत्रकार ने किया था तो इस प्रकार से यह दांडी मार्ज था जो की 1930 में संपन्न हुआ जो की सबीना अवग्या आंदोलन का प्रथम चरन था दोस्तों आप हमारे नोट्स परचिस करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्ट्रा मोजो की लिंक दी गई है वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचिस कर सकते हैं साथी साथ आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि अन्य प्रतियोगी परिक्षाओं से संब्दित महतपूर्ण कंटेंट हमारे चैनल पर आपको उपलब्द कराए जाता है कोई भी प्रतियोगी परिक्ष प्रेरत होते हैं धन्नवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में